जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार RS STUDY TRICK परिवार में। और जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हो और आप सभी को पता है कि अपनी Ram Singh Yadav की थ्योरी पुस्तक चल रही है। इससे पहले हम आपके पेपर सेट कंप्लीट कर चुके हैं, उससे पहले हेराल्ड पुस्तक के भी पूरे पेपर सेट कंप्लीट कर चुके हैं। यदि दोनों पुस्तकों के 50-50 पेपर देखना चाहते हो तो उनकी प्ले लिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या फिर आप सीधे चैनल पर जाकर देख सकते हो, वहां पर भी आपको मिल जाएगा। और थ्योरी बुक में हमने मैथ के सभी क्वेश्चन कंप्लीट किए थे, उसके बाद में साइंस के और जीके में हमारे चल रहा कंटिन्यू, जिसके हमने जीके में इतिहास और भूगोल के जितने भी प्रश्न दिए गए हैं वो कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम चर्चा करने वाले हैं भारत और विश्व के सामान्य तथ्य या जनरल फैक्ट के बारे में। और जितने भी क्वेश्चन आपके 100-150 जितने प्रश्न बनने वाले हैं वो सभी आज के वीडियो में कंप्लीट करेंगे। उसके बाद में जो भी क्वेश्चन बचेंगे वो भी हम एक वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे। उस प्रकार ये जीके भी कंप्लीट हो जाएगा। तो चलते हैं, शुरुआत करते हैं। शुरुआत से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। साथ ही इन सभी की पीडीएफ और अनेक प्रकार के नोट्स प्राप्त करना चाहते हो तो हमारे Telegram को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आज का पहला क्वेश्चन ये भारत के सामान्य तथ्य है, उसके बाद में हम बात करने वाले विश्व के सामान्य तथ्यों की। तो पहला प्रश्न बहुत शानदार है, बहुत आसान सा इजी सा क्वेश्चन दिखाई दे रहा है आपको। क्वेश्चन है कि भारत स्वतंत्र कब हुआ? आप सभी जानते हो भारत स्वतंत्र कब हुआ, तो 15 अगस्त 1947 को भारत स्वतंत्र हुआ। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। तो 1950 में क्या हुआ था? 1950 में तो भारत का संविधान लागू हुआ था। कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 के दिन भारत का संविधान लागू हुआ था। 1945 की घटना आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते। 6 अगस्त और 9 अगस्त 1945 जापान के दो शहर हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम गिराए जाते हैं और परिणाम स्वरूप विश्व युद्ध समाप्त हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक के चक्र का रंग होता है। अशोक चक्र है जिसका कैसा रंग होता है, जिसमें कितनी तीलियां होती है, यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है। कितनी तीलियां होती है? 24 तीलियां होती है और यह नीले रंग का चक्र होता है जो भारतीय तिरंगे के बीच में स्थित है। तो नीला चक्र है, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। केसरिया, रार, ये सफेद, ये तो आपके तिरंगे के रंग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सर्वप्रथम रेल कहाँ से कहाँ तक चलाई? एक वायसराय था, गवर्नर जनरल था, सॉरी वायसराय तो बाद में बने थे, गवर्नर जनरल था जिसका नाम था डलहौजी, जिसका कार्यकाल था 1848 से लेकर छप्पन तक। और उसी की समय में क्या हुआ था, एक तो टेलीग्राफ सुविधा चली थी और एक रेलगाड़ी चली थी। कहाँ से कहाँ तक? मुंबई से थाने के बीच चली थी अठारह सौ तिरपन में, सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन मुंबई से थाने तक। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। किसके समय में चली? तो डलहौजी के समय में चली थी, ये आपको ध्यान रखना आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे आखिरी में किस भारतीय राज्य को रेलवे नेटवर्क से जोड़ा जा रहा है? तो कौन से राज्य को जोड़ा जा रहा है? वैसे देखें तो ये सभी लास्ट वाले ही दिखाई देते हैं क्योंकि सभी पहाड़ी इलाके, परंतु सिक्किम क्या है? सिक्किम बाद में भारत का हिस्सा बना था, पहले नहीं था। जब भारत स्वतंत्र होने के पश्चात सिक्किम भारत का हिस्सा बना था। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा और सिक्किम को सबसे अंत में रेलवे नेटवर्क से जोड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, शक्कर का कटोरा किसे कहा जाता है या चीनी का कटोरा बोल सकते हो, और किसे कहेंगे? उसी को जहां पर गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन होता है। तो गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पर होता है? उत्तर प्रदेश में होता है, तो उत्तर प्रदेश इसका सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा सड़क पुल है जो एक नदी पर है। पहले ये कौन सा था? पहले महात्मा गांधी सेतु था, परंतु वर्तमान में ये महात्मा गांधी सेतु नहीं, वर्तमान में भूपेन हजारिका पुल है जो नया बना है। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच पड़ती है? तो कौन से देशों के बीच में? भारत और अफगानिस्तान के बीच में पहले एक रेखा थी जिसका नाम था <clears throat> ड्यूरेंड रेखा, जो कि अब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मध्य है। भारत और पाकिस्तान के मध्य कौन सी है? भारत और पाकिस्तान के मध्य है रेड क्लिफ रेखा। तो ये भारत और चीन के मध्य कौन सी है? मैकमोहन रेखा। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्र चिन्ह में कितने शेर होते हैं? तो राष्ट्र चिन्ह में कितने शेर होते हैं? सत्यमेव जयते अशोक स्तंभ सारनाथ से लिया गया और सत्यमेव जयते आपके मुंडक उपनिषद से लिया गया, जो उसके नीचे लिखा हुआ एक ध्येय वाक्य है। तो उसमें कुल चार शेर है जो चारों एक दूसरे की ओर पीट करके बैठे हुए है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश है? तो भारत में कुल अट्ठाईस तो राज्य है और आठ केंद्र शासित प्रदेश है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। पहले आपके उनतीस राज्य थे तेलंगाना बनने के बाद, तेलंगाना बनने से पहले नहीं, तेलंगाना राज्य बनने के बाद में, और सात केंद्र शासित प्रदेश। उसके बाद में क्या हुआ आपको पता है, तीन सौ सत्तर तोड़ा गया और जम्मू और लद्दाख को दो अलग अलग केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया और राज्य का दर्जा हटा दिया गया। तो राज्य हो गए अट्ठाईस और जम्मू और लद्दाख दो केंद्र शासित प्रदेश जुड़ने पर केंद्र शासित प्रदेश हो गए नौ। उसके बाद में और क्या घटना हुई, उसके बाद में आपके दमन और दीव और दादर और नागर हवेली नामक दो केंद्र शासित प्रदेशों को जोड़कर एक बना दिया गया। तो फिर से कितने हो गए, आठ हो गए। अतः ऑप्शन बी इसका आठ सही उत्तर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, 1965 में किस किस के बीच युद्ध हुआ? तो 1965, 1971, 1999 हमने किसको शिक्षा दी थी? अच्छी शिक्षा दी थी, पाकिस्तान को दी थी। तो भारत और पाकिस्तान के मध्य युद्ध हुआ था। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बांग्लादेश की आज़ादी के लिए उन्नीस सौ इकहत्तर का मुक्ति संघर्ष किसके बीच लड़ा गया? यह भी हमने किसको पाठ पढ़ाया था? पाकिस्तान को पढ़ाया था, अच्छी तरह से धोया था उसे। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, भारत और पाकिस्तान के मध्य हुआ था। नेक्स्ट, भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो भारत की सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो वैसे देखिए गॉडविन ऑस्टिन के टू जिसे कहते हैं, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। परंतु आपसे प्रश्न कुछ अलग पूछ ले तो अलग कैसे पूछेगा? अलग पूछेगा भारत की, भारत में स्थित चोटी, तो वो कंचनजंगा होगी, सिक्किम में है, क्योंकि ये गॉडविन ऑस्टिन है जो कि पीओ के अर्थात पाक ऑक्यूपाई कश्मीर में स्थित है। माउंट एवरेस्ट जिसे सागरमाथा कहते हैं, विश्व की सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट, भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में कौन सा स्थान है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन सा है? रूस है। इसके सो, पहले सोवियत संघ था, बहुत बड़ा था, उन्नीस सौ इक्यानवे में इसके टुकड़े हो गए थे बहुत सारे, उसके बावजूद भी ये सबसे बड़ा है। तो भारत का स्थान कौन सा? भारत का स्थान सातवां है। नेक्स्ट, राष्ट्रगान में कितना समय लगता है? तो राष्ट्रगान की रचना किसने की थी? राष्ट्रगान की रचना रविंद्रनाथ टैगोर ने की थी। कोलकाता अधिवेशन कांग्रेस के 1911 में सर्वप्रथम गाया गया था। और इसको गाने में कितना समय लगता है? इसको गाने में समय लगता है बावन सेकंड का। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। 1913 में भारत की पहली फिल्म किसके द्वारा बनाई गई? फिल्म का नाम था राजा हरिश्चंद्र और बनाने वाले थे Dada Saheb Phalke. Option number A right होगा यहाँ पे। और यदि पूछा जाए भारत की पहली बोलती फिल्म तो वो कौन सी थी? वो थी आपकी आलम आरा, 1931 में बनी थी। इसके अलावा पूछा जाए भारत की पहली रंगीन फिल्म फिल्म तो वो थी किसान कन्या। नेक्स्ट, तेलंगाना भारत का राज्य कब बना? तेलंगाना भारत का उनतीसवां राज्य बना था उस समय, परंतु वर्तमान में ये अट्ठाईसवां राज्य है, ध्यान रखना। और 2 जून 2014 को ये बना था। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। गोवा भारत का अंग कब बना? आपको एक चीज ध्यान रखनी होगी, भारत में विदेशियों का आना प्रारंभ हुआ था, जो आपके यूरोपीय, विदेशी नहीं बोलेंगे यूरोपीय, क्योंकि विदेशी तो बहुत पहले से ही आ रहे थे। यूरोपियों की बात हम करते हैं तो यूरोपियों में सबसे पहले आपको पता पुर्तगाली आए थे समुद्री मार्ग से होते हुए, इसीलिए हम कहते हैं कि वास्को डी गामा ने भारत की खोज की थी। भारत तो पहले से ही था, परंतु वह भारत पहुंचा था, उसे भारत आने का रास्ता मिला था, ठीक है। तो पुर्तगाली आए थे और पुर्तगालियों ने 1510 में गोवा पर कब्जा किया था और ये सबसे लास्ट में गए थे, लास्ट में इन्हें धक्का मार कर निकाला था, ठीक है। 1961 में भारतीय सेना ने पुर्तगालियों से गोवा को आज़ाद करवाया था। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे, भारत का अंग बना था ये, उससे पहले ये पुर्तगालियों के अधीन था।
नेक्स्ट, उत्तराखंड राज्य किस राज्य से अलग हुआ? तो उत्तराखंड उत्तराखंड आपके उत्तर प्रदेश से अलग हुआ था। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। उत्तराखंड की राजधानी क्या है? देहरादून है। परंतु उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी क्या है? गैरसैंण है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, जिसे नवाबों की नगरी के नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है, तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर है और राजस्थान की राजधानी सबसे शानदार है जयपुर, जिसे भारत का पेरिस या पूर्व का पेरिस भी कहा जाता है। गुलाबी नगरी के नाम से जाना जाता है जयपुर को। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है? जम्मू और कश्मीर, पंजाब, गोवा या सिक्किम? तो केंद्र शासित प्रदेश आपको पता है, जम्मू और कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है राज्य से हटाकर। नेक्स्ट, असम में स्थित पुल का नाम क्या? अभी अभी हम पढ़ चुके हैं, जो सबसे बड़ा नदी पुल है भूपेन हजारिका पुल है उसका नाम। नेक्स्ट दिया गया, बांग्लादेश के बंटवारे के समय कितने देशों के मध्य युद्ध हुआ था? हमने तो पाकिस्तान को धोया था, ये तो हमें पता है, तो भारत और पाकिस्तान तो कन्फर्म होगा। इसके अलावा बांग्लादेश भी अपनी स्वतंत्रता के लिए लड़ रहा था। तो कुल कितने देश हो गए? कुल देश हो गए तीन। ऑप्शन ए राइट होगा। भारत के झंडे का लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात तिरंगा, तिरंगे में तीन रंग होता है, बीच में नीले रंग का अशोक चक्र होता है जिसमें चौबीस तीलियां होती है, आप सभी जानते हो। और इसके लंबाई और चौड़ाई का अनुपात होता है तीन अनुपात दो। ऑप्शन बी राइट होगा। 1913 में बनी पहली भारतीय फिल्म हरिश्चंद्र के निर्देशक कौन थे? यह हम पढ़ चुके हैं, दादा साहब फाल्के थे। और इसीलिए सिनेमा क्षेत्र में कौन सा अवार्ड दिया जाता है? दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया जाता है। ऑप्शन बी राइट होगा यहाँ पे। भारतीय मानक समय कब आरंभ हुआ था? यह आपके उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद से स्थान सॉरी स्थापित किया गया है उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद से, और यह 1906 में प्रारंभ हुआ था। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। और 1906 में ही क्या हुआ था? 1906 में ही आपके मुस्लिम लीग की स्थापना होती है, यह आपको पता है। और 1906 से पहले 1905 में क्या होता है? 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना होती है, तो 1905 में बंगाल का विभाजन होता है। किसके द्वारा किया जाता है? कर्जन के द्वारा किया जाता है। तो 1906 के बाद में क्या होता है? 1906 के बाद में तो होता है कुछ, क्या होता है? 1907 में होता है आपके कांग्रेस का विभाजन होता है गरम दल और नरम दल के मध्य। नेक्स्ट, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो वह लद्दाख है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। पंचशील समझौता किन दो देशों के मध्य हुआ था? उन्नीस सौ चौपन में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौपन में। किस किस के मध्य? भारत और चमगादड़ अर्थात चाइना के मध्य, भारत और चीन के मध्य हुआ था। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। इसे चमगादड़ इसीलिए बोलते हैं क्योंकि यह समझौता हुआ था, उसके बावजूद भी इस चमगादड़ ने उन्नीस सौ बासठ में पीछे से हमला किया था, इसीलिए भारत और चीन के मध्य पंचशील समझौता हुआ था और चीन ने उन्नीस सौ बासठ में भारत पर आक्रमण किया था और इसीलिए चीन को हम क्या कहते हैं? चमगादड़ कहते हैं।
नेक्स्ट, चीन ने भारत पर कब आक्रमण, ये लो प्रश्न ही आ गया, उन्नीस सौ बासठ में किया था। भाषाई आधार पर गठित भारत का प्रथम राज्य कौन सा था? तो भाषाई आधार पर गठित भारत का प्रथम राज्य आपका है Andhra Pradesh. Option number A right होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, विद्युत से चलने वाली भारत में प्रथम रेलगाड़ी कौन से सन में चली थी? तो विद्युत से चलने वाली प्रथम रेलगाड़ी, प्रथम रेलगाड़ी तो आपकी 16 अप्रैल उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ तिरपन को मुंबई से थाने के मध्य चली थी, परंतु लाइट से चलने वाली 1925 में चली थी। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, भारत ने गोवा को पुर्तगालियों से कब आज़ाद करवाया था? यह भी हम पढ़ चुके हैं। कब करवाया था? 1961 में करवाया था। Option A sorry C right होगा यहाँ पे। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय पशु टाइगर है, सॉरी चीता नहीं है, बाघ है। नेक्स्ट, भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश से लगती है? तो भारत की सबसे लंबी सीमा कौन से देश से लगेगी? बांग्लादेश से लगेगी। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न क्षेत्र में हरित क्रांति भारत में सफल हुई। तो भारत में हरित क्रांति किस क्षेत्र में सफल हुई थी? गेहूं के क्षेत्र में सफल हुई थी। ऑप्शन ए राइट होगा इसका भी। नेक्स्ट दिया गया कि निम्न में से भारत किसका सदस्य नहीं है? सार्क, सार्क का तो बिल्कुल है। सार्क का मुख्यालय काठमांडू नेपाल में। सार्क का पहला सम्मेलन बांग्लादेश की राजधानी ढाका में हुआ था। नियम का भी है, तो आसियान का नहीं है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। भारत में अब अट्ठाईस राज्य है, इसके अनुसार अट्ठाईसवां राज्य कौन सा, ये हम चर्चा कर चुके हैं। अट्ठाईस राज्य, इसके अकॉर्डिंग अट्ठाईसवां राज्य तेलंगाना है। उनतीस राज्य थे, उसके अकॉर्डिंग उनतीसवां राज्य भी तेलंगाना था। दो जून 2014 को इसकी स्थापना हुई थी। दक्षिण भारत की कौन सी नदी को दक्षिण भारत की गंगा या गंगा ऑफ साउथ कहा जाता है? तो कावेरी नदी को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, भारत द्वारा छोड़ा गया सबसे पहला उपग्रह कौन सा है? तो भारत द्वारा छोड़ा गया सबसे पहला उपग्रह आपके आर्यभट्ट है। भारत के झंडे में कितनी तीलियां हैं? तो भारत के झंडे में 24 तीलियां हैं। ऑप्शन डी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया, निम्न में से किस राज्य में समुद्र तट नहीं है? तो समुद्र तट कौन से राज्य में है? गुजरात में तो है, हमने पढ़ा कि गुजरात की सबसे लंबी तटीय सीमा है। उड़ीसा में भी है, गोवा में भी है। अरे गोवा तो आप सभी जाते हो, घूमने के लिए जाते हो गोवा तो, तो मिजोरम में नहीं है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? कमल है। ऑप्शन ए राइट होगा। कमल और चपाती किसका प्रतीक था? ये क्वेश्चन यहाँ से इंपॉर्टेंट नोट कर लेना। कमल और चपाती अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रतीक था। उत्तराखंड राज्य की सीमा किन दो देशों से जुड़ी है? उत्तराखंड राज्य की सीमा एक तो आपके नेपाल से जुड़ी है, तो पाकिस्तान से तो नहीं है। जहाँ पे पाकिस्तान नाम है उसे तो काट ही दो। तो किससे? एक तो नेपाल से और एक तिब्बत से। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे।
भारत का कौन सा राज्य तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ? तीन ओर से घिरा हुआ राज्य ती से त्रिपुरा है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। निम्न में से सबसे लंबी दूरी तय करने वाली गाड़ी कौन सी है? सबसे लंबी दूरी तय करने वाली गाड़ी है इनमें से Vivek express. Option B right होगा यहाँ पे। भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा? सबसे बड़ा राज्य की बात कर ले तो अपना राजस्थान है, राजस्थान सबसे बड़ा है, तो सबसे छोटा आपके गोवा है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। तो सिक्किम भी हमने पढ़ा था, सिक्किम भी छोटा है, परंतु किस में है? जनसंख्या की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से नहीं। तो अरुणाचल प्रदेश में भी कुछ कम है। क्या कम है? सबसे कम जनसंख्या घनत्व है अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट, कुंभ मेले का आयोजन कितने वर्षों बाद होता है? कुंभ के मेले का आयोजन बारह वर्षों बाद होता है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा कथन ठीक नहीं है? ये तो सभी पढ़ने पड़ेंगे तभी पता चलेगा कि कौन सा ठीक नहीं है। एक मई अठारह सौ चालीस को इंग्लैंड में विश्व की पहली डाक टिकट शुरू हुई, बिल्कुल हुई थी। एक अक्टूबर अठारह सौ चौपन को भारत में पहली डाक टिकट शुरू हुई थी, यह भी हुई थी। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर को भारत में छह अंकों की पिन कोड प्रणाली शुरू हुई, बिल्कुल हुई थी। पंद्रह अगस्त अठारह सॉरी उन्नीस सौ बयासी को पिन कोड, बयासी को नहीं हुई थी, बहत्तर को हुई थी। ऑप्शन डी इनमें गलत है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? फिर से पढ़ना पड़ेगा। उन्नीस सौ सत्ताईस को भारत में मुंबई व कोलकाता से क्या दिया गया निजी ट्रांसमीटरों से रेडियो का प्रसारण शुरू हुआ था, बिल्कुल हुआ था। रेडियो प्रसारण उन्नीस सौ सत्ताईस में शुरू हुआ था। सितंबर उन्नीस सौ उनसठ में दिल्ली में पहला दूरदर्शन केंद्र स्थापित किया गया, बिल्कुल किया गया था। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बयासी को रंगीन कार्यक्रम दूरदर्शन की राष्ट्रीय सेवा शुरू हुई थी, यह भी हुई थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में रेडियो का प्रसारण का नाम आकाशवाणी पड़ा, सैंतालीस में नहीं पड़ा था, सत्तावन में पड़ा था। ऑप्शन डी गलत है। ऑप्शन नेक्स्ट, फिर से आ गया कौन सा गलत है? विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र त्रिवेंद्रम है, है बिल्कुल है, त्रिवेंद्रम केरल में है। भारत का पहला व दूसरा परमाणु उन्नीस सौ अट्ठानवे में, पहला नहीं दूसरा हुआ था, पहला आपके उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ, हुआ तो पोखरण में ही था। उन्नीस सौ चौहत्तर में बुद्धा स्माइलिंग के नाम से हुआ था इंदिरा गांधी के समय में, और दूसरा आपके ग्यारह और तेरह मई को आपके पोखरण में हुआ था उन्नीस सौ अट्ठानवे में अटल बिहारी वाजपेयी के समय में। तो यहाँ पे पहला नहीं होगा, ऑप्शन सी इनमें गलत है। Thumba rocket launching station Andhra Pradesh में है, बिल्कुल है। और उन्नीस सौ सत्ताईस में सत्तावन में रेडियो प्रसारण का नाम आकाशवाणी पड़ा था, यह भी पड़ा था। नेक्स्ट, सत्रह सौ नवासी में मुंबई से पहला समाचार पत्र साप्ताहिक था, उसका नाम क्या था? पहला साप्ताहिक समाचार पत्र सत्रह सौ नवासी में मुंबई में बॉम्बे गजट के नाम से चला था। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, भारत की पहली कॉलेज 1817 में हिंदू कॉलेज के नाम से कोलकाता में स्थापित की गई। बाद में इसका नाम क्या कर दिया गया? उसके बाद में उसका नाम कर दिया गया था Presidency College. Option number B right होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, फिर से कौन सा कथन गलत है, क्या पूछ लिया इसने? 1899 में हरिश्चंद्र सखाराम मार्बेडर मारबेडकर ने क्या लिखा? छोटा फिल्म द रेस्टर्स व मैन एंड मंकी बनवाई, बिल्कुल बनवाई थी। पूर्णतः भारतीय प्रथम मूक फिल्म राजा हरिश्चंद्र के निर्माता दांदी राज गोविंद फाल्के, बिल्कुल जिन्हें दादा साहब फाल्के कहा जाता है, उन्होंने 1913 में बनाई थी, यह भी सही है। भारत की सबसे पहली फिल्म पुंडलिक जिसका निर्माण भी पुंडलिक थी, जिसका निर्माण टोरेनी व एन जी चित्रे ने 1912 में किया, परंतु ये ब्रिटिश टेक्नोलॉजी पर थी, इसे भारतीय दर्जा नहीं मिला, यह भी बात सही है। भारत की पहली रंगीन फिल्म तमिल भाषा में कालिदास बनी, यह नहीं है। भारत की पहली रंगीन फिल्म कालिदास नहीं थी। भारत की पहली रंगीन फिल्म का नाम है किसान कन्या। क्या था? किसान कन्या था, तो यह गलत है, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक रुपए के नोट कौन जारी करता है? एक रुपए का नोट, इसके अलावा सिक्कों की ढलाई आपका वित्त मंत्रालय करता है। कौन करता है? भारत सरकार, वित्त मंत्रालय। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। और बाकी जो मुद्रा है उसकी छपाई का कार्य आपकी आरबीआई अर्थात रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करती है। ये लो दो रुपए के नोट और उससे बड़े note reserve bank, option C right हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत में प्रथम विषय में कौन सा युग्म गलत है? पहली जनगणना अठारह सौ बहत्तर में मेयो के काल में हुई थी, बिल्कुल हुई थी। प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी, बिल्कुल हुई थी। चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था, बिल्कुल हुआ था। दशमलव प्रणाली उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू नहीं हुई थी, ऑप्शन डी राइट होगा। आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा दशमलव प्रणाली कब शुरू हुई थी। नेक्स्ट, भारत में उन्नीस सौ अट्ठानवे में दूसरा परमाणु परीक्षण पोखरण में किस दिन हुआ था? यह हम बात कर चुके हैं, ग्यारह और तेरह मई को हुआ था उन्नीस सौ अट्ठानवे में अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय में। नेक्स्ट क्या दिया गया? तो यह थे भारत के कुछ सामान्य तथ्य। अब हम दुनिया के भी सामान्य तथ्य देख लेते हैं। जब भारत के देख लिए थे, दुनिया देखने में हमें क्या लगता है, भारत पूरा देख लिया तो ठीक है। तो पहला प्रश्न दिया गया, भारत, पाकिस्तान और श्रीलंका के अलावा वह कौन सा एशियाई देश है जहाँ की मुद्रा रुपया है? भारत की मुद्रा रुपया, पाकिस्तान की रुपया, श्रीलंका की रुपया और नेपाल की रुपया। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। आप बोलोगे भूटान पास में, भूटान की नहीं होगी, नहीं होगी, भूटान की मुद्रा गुलट्रम है। Next, roof of the world किस स्थान को कहा जाता है? रूफ ऑफ द वर्ल्ड आपके तिब्बत को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे।
कोरोना वायरस का आधिकारिक नाम क्या है? ये लो, यही कोई पूछने का सवाल होता है, ठीक है। आप सभी जानते हो कोरोना वायरस का क्या नाम है, कोविड नाइन्टीन है। ये सुन सुन के आपके कान सुनने पड़ गए, ठीक है। H one N one virus किससे संबंधित है? ये स्वाइन फ्लू से संबंधित है। इसका उत्तर ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, पांच सितारों वाला राष्ट्रीय ध्वज किस देश का है? यह अच्छा क्वेश्चन, चाइना के ध्वज पांच सितारों वाला है, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? प्रथम विश्व युद्ध आपके 1914 में प्रारंभ होता है और आपके 1918-19 तक चलता है, ठीक है। 18 में समाप्त हुआ, जहाँ पे 18 ऑप्शन है, यदि 18 ऑप्शन नहीं है तो इसका 19 सही उत्तर होगा, ठीक है। दिया गया प्रथम विश्व युद्ध कब खत्म हुआ? 18 ऑप्शन है, 18 राइट होगा। द्वितीय विश्व युद्ध कब खत्म हुआ? द्वितीय युद्ध विश्व युद्ध आपके उन्नीस सौ उनतालीस में प्रारंभ होता है और 45 में आपको बताया था अभी अभी क्या हुआ था, हिरोशिमा और नागासाकी पर 6 अगस्त और 9 अगस्त 1945 को परमाणु बम गिराए गए थे, तो 1945 में खत्म हुआ। ऑप्शन सी में 1945, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा। बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? स्पेन का राष्ट्रीय खेल है, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। नेक्स्ट, विश्व में सबसे गहरा महासागर कौन सा? ये आप सभी जानते हो, प्रशांत महासागर दुनिया का सबसे गहरा महासागर है, ऑप्शन ए राइट होगा। वर्तमान के फारस को किस नाम से जाना जाता है? वर्तमान के फारस को ईरान के नाम से जाना जाता है। ईरान की राजधानी क्या है? ईरान की राजधानी तेहरान है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा जीव सबसे प्रथम अंतरिक्ष में भेजा गया? किसे भेजा गया अंतरिक्ष में? सबसे पहले कुत्ते को भेजा। कुत्ता नहीं था, ये कुत्तियां थी, ध्यान रखना, ठीक है। आगे हम बात करेंगे, प्रश्न आएगा इससे संबंधित भी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बांग्लादेश की स्थापना कब हुई? बांग्लादेश की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में होती है। आपको बताया गया था कि हमने पाकिस्तान को अलग किया था, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, महाद्वीपों की संख्या कितनी है? कुल सात महाद्वीप है, जिसमें सबसे बड़ा अपना एशिया और सबसे छोटा ऑस्ट्रेलिया है, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। महासागर की बात करें तो वो पांच है। म्यांमार किसका पुराना पुराना नाम है? आपके बर्मा का, सॉरी म्यांमार का पुराना नाम क्या था? बर्मा था, वर्तमान में इसका नाम म्यांमार है। सबसे लंबी नदी कौन सी है? सबसे लंबी नील है और सबसे बड़ी कौन सी होगी? अमेजन होगी। ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा क्या है? ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा भी डॉलर है अमेरिका की तरह। विश्व की सबसे लंबी नदी कौन? अमेजन कहाँ से निकलती है? अमेजन आपके दक्षिण अमेरिका से निकलती है, अफ्रीका मत कर देना, ठीक है। दक्षिण का नाम लेते ही आपको अफ्रीका याद आता, अफ्रीका नहीं होगा, दक्षिणी अमेरिका होगा। नेक्स्ट, चीन की मुद्रा क्या है? चीन की मुद्रा है युआन। युआन किस ऑप्शन में है? किसी में नहीं है, तो एक ऑप्शन ऐसा भी तो है जिसमें यह भी लिखा है इनमें से कोई नहीं, उस पर टिक कर दो। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा अंतरिक्ष यान सबसे पहले अंतरिक्ष में गया? सबसे पहले अंतरिक्ष में कोलंबिया गया, ऑप्शन ए राइट होगा यहाँ पे।
निम्न में से कौन से देश का लिखित संविधान नहीं है? लिखित संविधान सबसे बड़ा लिखित संविधान अपना है, भारत का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। तो इंग्लैंड का लिखित संविधान नहीं है, इसका मौखिक है, ऑप्शन ए राइट। पहला परमाणु बम 1945 में किस शहर पर गिराया गया था? तो पहले परमाणु बम की बात करें, वैसे 1945 में तो आपके दोनों शहरों पर गिराया गया था, हिरोशिमा और नागासाकी पर, परंतु पहले परमाणु बम की बात करें तो वो 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर गिराया गया और दूसरे की बात करें तो वो 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर गिराया गया। दोनों ही शहर किस देश के हैं? दोनों ही आपके जापान के बहुत शानदार शहर है। नेक्स्ट, इराक की मुद्रा क्या है? इराक की मुद्रा है दिनार, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। रियाल किसके? रियाल आपके सऊदी अरब की मुद्रा है। सबसे पहला छाता किस देश ने बनाया? छाता आपके चीन ने बनाया था, जापान मत करते ना आप, टेक्नोलॉजी का नाम लेते ही जापान की तरफ भागते हो, चाइना ने बनाया था। नेक्स्ट, सोने का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला विश्व का देश कौन सा है? यह भी आपका चमगादड़ ही है, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा? सबसे छोटा महाद्वीप है Australia, option number B right होगा। सबसे बड़ा एशिया जिसकी हम बात कर चुके हैं। सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? रियाल है, इसकी भी हम बात कर चुके हैं। चीनी का कटोरा किसे कहा जाता है? भारत में चीनी का कटोरा उत्तर प्रदेश को कहा जाता है, तो विश्व में क्यूबा को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। क्यूबा की राजधानी क्या? क्यूबा की राजधानी हवाना। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र में स्थायी सदस्य देश कौन से? तो स्थायी सदस्य देश की बात करें तो दो शक्तियां, अमेरिका और रूस, उसके बाद में चाइना, फ्रांस और Britain, option number A right होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, नाटो की स्थापना कब हुई? नाटो की स्थापना कब होती है? नाटो की स्थापना होती है उन्नीस सौ उनपचास में। नाटो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? नाटो का मुख्यालय है आपके बेल्जियम की राजधानी में। और बेल्जियम की राजधानी कौन सी है? बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स है। तो ब्रुसेल्स में नाटो का मुख्यालय स्थित है और नाटो में वर्तमान में कुल तीस सदस्य देश है। और नाटो को लेकर ही आपके आपका जो वर्तमान में युद्ध चल रहा है रूस यूक्रेन का, वह सभी इसी का कारण है, ये देख सकते हो आप। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में सबसे बड़ा देश कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से हम बात कर चुके हैं, रूस है, अभी भी सबसे बड़ा देश है। अंतरिक्ष में पहला जीव यह कुतिया थी, ये लो अभी अभी बताया था आपको, कुत्ता नहीं था कुतिया थी, ठीक है। और उसका नाम क्या था? उसका नाम आप जुली जुली मत कर देना, जुली जुली नहीं होगा, उसका नाम था Laika, option number A right होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, डार्क किस महाद्वीप से संबंधित है? अंधेरा कहाँ पे होगा? अंधेरा होगा वो जहाँ पे काला दिखाई देगा, कहाँ पे होगा? अफ्रीका में, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, डार्क अफ्रीका से संबंधित है, यह एक याद रखने के लिए है, बाकी कुछ सीरियस मत लेना, ठीक है। किस देश को नील नदी का वरदान कहा जाता है? इजिप्ट या मिस्र को कहा जाता है नील नदी का वरदान। दुनिया का सबसे बड़ा समुद्र कौन सा? सबसे बड़ा समुद्र आपके पैसिफिक महासागर या प्रशांत महासागर है, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे।
आईएसआई एजेंसी किस देश से जुड़ी? आईएसआई एजेंसी आपके पड़ोसी से जुड़ी हुई है। कौन है आपका पड़ोसी? Pakistan. Option number A right होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, मध्य रात्रि के सूर्य मिडनाइट सन किसे कहा जाता है? मिडनाइट सन आपके नॉर्वे को कहा जाता है। तो जापान को क्या कहा जाता है? सूर्य सूर्य ऐसा क्या कहा जाता है? उगते सूर्य का देश कहा जाता है जापान को। नेक्स्ट, ब्राजील किस पदार्थ का सबसे बड़ा निर्यात करता है? ब्राजील की राजधानी क्या है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और ब्राजील आपके कॉफी का सबसे बड़ा निर्यात करता है। नेक्स्ट, बांग्लादेश की मुद्रा किस नाम से जानी जाती है? बांग्लादेश की मुद्रा टक्का है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। बांग्लादेश की राजधानी ढाका है। लंदन टेम्स नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन बी राइट होगा। तो पेरिस सीन नदी के किनारे स्थित है। तो जापान की राजधानी कौन सी है? जापान की राजधानी टोक्यो है। ऑप्शन डी राइट होगा। और जापान की राजधानी टोक्यो में किसका मुख्यालय है? क्वेड का मुख्यालय है। नेक्स्ट, इंडोनेशिया की राजधानी, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। अब वर्तमान में इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता नहीं है, वर्तमान में चेंज कर दी गई, ध्यान रखना, नुसंतारा है वर्तमान में इंडोनेशिया की राजधानी। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। भूटान की राजधानी थिम्पू, ऑप्शन सी राइट होगा। ईरान की राजधानी तेहरान, तो इराक की बगदाद, अफगानिस्तान की काबुल। ये लो आगे क्वेश्चन आ गया। फ्रांस की राजधानी कौन सी? फ्रांस की राजधानी पेरिस। किस नदी के किनारे स्थित है? सीन नदी के किनारे स्थित है। इसे सूरा और सुंदरियों का शहर कहा जाता है, चैंपियन शराब का शहर कहा जाता है। तो भारत का पेरिस किसे कहा जाता है? भारत का पेरिस या पूर्व का पेरिस आपके राजस्थान की राजधानी जयपुर को कहा जाता है। श्रीलंका की राजधानी श्री जयवर्धने कोटे है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, बैंकॉक किसकी राजधानी? बैंकॉक आपके सफेद हाथियों का देश थाईलैंड की राजधानी। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। तो हाथियों का देश लाओस को कहा जाता है। पाकिस्तान की राजधानी आप सभी जानते हो, ढाका मत कर देना, ढाका बांग्लादेश की राजधानी है, इस्लामाबाद है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। चीन की राजधानी बीजिंग है। तो हवाना किसकी राजधानी? हवाना आपके क्यूबा की राजधानी। ऑप्शन सी राइट होगा यहाँ पे। और शायद इस वीडियो में मैंने आपको पूछा भी था क्यूबा की राजधानी कौन सी है, ये दो आपके सामने आ गई है, अब तो क्या ही बताओगे आप। हाँ, ब्राजील वाली बताना, ब्राजील की भी पूछा था। नेक्स्ट, काबुल कहाँ की राजधानी? काबुल आपके अफगानिस्तान की राजधानी, इसकी हम चर्चा कर चुके हैं। भूटान की थिम्पू है, बांग्लादेश की ढाका है, श्रीलंका की श्री जयवर्धने कोटे है। और इसी के साथ ही आपके सामान्य तथ्य कंप्लीट होते हैं। अब आपके नेक्स्ट पार्ट में जो आपके ऑर्गेनाइजेशन या संगठन, जो आपके चर्चित स्थान है, नदियां हैं, पहाड़ है, जो भी आएंगे, दिवस है, उनकी थीम है, उन सभी से संबंधित हम चर्चा करने वाले हैं।
तो इस प्रकार आपकी यह पुस्तक भी हम धीरे धीरे दो या तीन दिन में कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद में ये पुस्तक कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद में वैसे ही अपने टॉपिक के अकॉर्डिंग, अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग चलता रहेगा। शाम को आपके जीके और साइंस से संबंधित कुछ ना कुछ लेकर आएंगे, तो सुबह आपके मैथ और रीजनिंग से संबंधित क्लास आएगी। क्लास रोजाना आएगी, तो रोजाना जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।